नमस्कार मंडळी, welcome back to my channel. गुढीपाडव्याच्या तुम्हा सर्वांना हार्दिक शुभेच्छा। Hi guys, welcome back to my channel. In today's video मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक महाराष्ट्रियन लुक। मैं खुद महाराष्ट्रियन हूँ और आज है Gudi Padwa. Gudi Padwa मीन्स हमारा न्यू ईयर होता है एक तरह से, और ये बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है जिसमें गुड़ी खड़ी करते हैं एंड उसकी पूजा की जाती है। एंड इसी के लिए आज मैंने शूट किया है एक महाराष्ट्रियन लुक। बहुत सिंपल सा मेकअप है। मुझे पता है कि फेस्टिवल के दिनों में हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि आधा एक घंटा बैठ के हम पूरा इतना makeup look कर सके, तो मैंने बहुत कम स्टेप्स में और बहुत कम प्रोडक्ट यूज़ करके ये makeup look क्रिएट किया है। एंड आप भी इसको कर सकते हो पंद्रह मिनट में। एंड अगर आप बिगनर हो तो भी आप इस लुक को बहुत इजीली अचीव कर सकते हो। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम आज का video. Let's get started.
Makeup करते टाइम मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ एंड आपको ना वीडियो के क्लिप्स में लाइटिंग में थोड़ा सा चेंजेस दिखेगा क्योंकि लाइट चली गई थी एंड कैमरा एंगल भी इसीलिए चेंज है क्योंकि लाइट जाने के बाद मैंने कैमरा थोड़ा अलग से सेट कर दिया था क्योंकि मुझे याद नहीं रहा and I am so sorry for that. सबसे पहले मैं लगा रही हूँ as a moisturiser Emolene cream. मैंने शॉर्ट्स में भी इसका रिव्यू शेयर किया है। ये ड्रग स्टोर प्रोडक्ट है बट बहुत अच्छे से काम करता है। आपकी कोई भी स्किन टाइप हो तो भी ये बहुत अच्छे से चला जाएगा। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ एक्वालॉजिका का ये सनस्क्रीन। सनस्क्रीन मैंने भर भर के लगाया है क्योंकि ऑब्वियसली Gudi Padwa के लिए हमें मॉर्निंग में रेडी होना पड़ता है and sunscreen is a must. कुछ भी हो जाए सनस्क्रीन स्किप मत करना। आप स्किन केयर अच्छे से करोगे ना तो आपका मेकअप बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। आज का जो makeup look है उसमें मैंने foundation बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, बट फिर भी अगर आप उसको देखोगे ना तो ऐसा लगेगा कि प्रॉपर बैठ के आधा एक घंटा लगा के आपने वो मेकअप किया है। अगर आप बिगनर भी हो ना तो भी ये लुक बहुत ईजीली अचीव कर सकते हो। सबसे पहले मैं लगाऊंगी कंसीलर। ये कंसीलर मेरा एक शेड लाइट कलर है, आंखों के नीचे लगा रही हूँ ताकि वो थोड़ी सी डार्कनेस कवर कर दे। उसके बाद थोड़ा सा लगाऊंगी हाईलाइटिंग पॉइंट्स पे, जो कि हमारे फेस के हाईलाइटिंग पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि फोरहेड हो गया, नोज हो गया। उसके बाद कंसीलर को ब्लेंड करने के लिए मैं कोई भी ब्रश यहाँ पे नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैं फिंगर्स की हेल्प से उसको ब्लेंड कर रही हूँ अच्छे से। एंड सी की फिंगर के हेल्प से भी बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है ये। हम पहले ही काफ़ी जल्दी में रहते हैं, इसलिए वो टाइम पे ना ब्रश ढूंढो, ये करो, वो सब चीज़ें नहीं हो पाती है। तो सबसे बेस्ट है कि जितनी चीज़ें या फिर जितने मेकअप में स्टेप्स फिंगर के हेल्प से हो जाए ना, उतनी हम फटाफट कर ले, बहुत जल्दी भी हो जाता है एंड बहुत ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड भी होता है। अगर आपने अपना स्किन केयर बहुत अच्छे से फॉलो किया है ना तो स्किन बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज हो जाती है। एंड उसके बाद बेस का कोई भी प्रोडक्ट अगर आप अपने हाथों से भी ब्लेंड करते हो ना, लाइक फिंगर्स की हेल्प से, तो भी वो बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है स्किन में। बट अगर आपने अपना स्किन केयर अच्छे से नहीं किया होगा और उसके बाद अगर आप कोई भी प्रोडक्ट लगा के उसको ब्लेंड करने जाओगे ना, स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई फील होगी एंड वो अच्छे से ब्लेंड होगा भी नहीं। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ब्लश के लिए MARS का लिप पैलेट। ये है तो लिप पैलेट, बट मैं इसको एज अ ब्लश भी यूज़ कर लेती हूँ क्योंकि इसके जो कलर्स है ना वो बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है। अभी आप देखो कि मैंने सिर्फ दो दो डॉट सप्लाई किए, बट ये ब्लेंड करने पे कितने ज़्यादा पिगमेंटेड लग रहे हैं।
एंड इसको ब्लेंड करने के बाद जब पाउडर से सेट करते हैं ना तो ये बहुत अच्छे दिखते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी है, लाइक काफ़ी आवर्स तक ये टिक जाता है आपके फेस पे। बहुत सारे शेड है इसमें एज अ ब्लश अप्लाई करने के लिए। एज अ लिपस्टिक मैंने इसको ज़्यादा अप्लाई नहीं किया क्योंकि ना ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं है। अगर आप लिप्स पे इसको अप्लाई करते हो ना ये ज़्यादा आवर्स तक टिकता नहीं है, बट एज अ ब्लश अगर आप इसको लगाते हो ना तो ये बहुत ज़्यादा आवर्स तक स्टे करता है, इसलिए मैं इसको एज अ लिपस्टिक नहीं यूज़ करती हूँ। अभी आपको ब्लश बहुत ज़्यादा ओवर लग रहा होगा बट ट्रस्ट मी पाउडर से सेट करने के बाद ये अच्छा लगता है। मुझे ज़्यादा ब्लश लगाना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मेरे फेस पे वो सूट भी होता है। मैंने डब्ल्यू के शेप में इसको लगाया ताकि वो जो ऐसे सनकिस वाला लुक आता है ना वो लुक क्रिएट हो। अब मैं पूरे फेस को सेट करूंगी कॉम्पैक्ट पाउडर से। ये है फिटमी का कॉम्पैक्ट पाउडर, मेरा शेड है इसमें वार्म न्यूड। मैं ऑलरेडी इसका पैन हिट कर चुकी हूँ। ये बहुत ज़्यादा अच्छे से मैच होता है मेरे स्किन टोन से। जैसे foundation लगाने के बाद पूरे फेस पे एक लेयर दिखती है ना foundation की, तो वो आपको हेवीनेस नहीं लगेगी पाउडर यूज़ करके। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी आईब्रो पेंसिल। ये पेंसिल मैंने लोकल शॉप से परचेज़ की थी, इसको काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है, बट ये इतना प्यारा ब्राउन कलर है ना कि ये बहुत ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड हो जाता है मेरे आईब्रोज में। कभी भी अपने आईब्रोज को फिल करने के लिए स्टार्टिंग से मत शुरू करना, हमेशा एंड से शुरू करो। लाइक जो भी गैप्स है ना पहले वो फिल करो, उसके बाद धीरे धीरे आ गया। अभी मैं फास्ट कर रही हूँ क्योंकि मुझे आदत हो गई है, लेकिन अगर आप बिगनर हो ना पहले बाहर के साइड से फिल करना स्टार्ट करो, उसके बाद ही स्टार्ट में आना। अगर आप चाहो तो यही स्टेप पे रुक सकते हो, बट उसके बाद ना मैं आईब्रो जेल भी लगाती हूँ जो कि ब्राउन शेड में है। ये ब्लू हेवन से ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में आता है ये, एंड ब्राउज को ना सेट करके रखता है काफ़ी ज़्यादा आवर्स तक।
काफ़ी
कभी भी कोई भी प्रोडक्ट निकाल के सीधा यूज़ नहीं करना है, सबसे पहले उसमें जो एक्सेस होगा ना वो रिमूव कर लेना है प्रोडक्ट में ही, एंड उसके बाद जो बचा हुआ होगा ना वॉन्ड पे उसको अप्लाई करना है। नेक्स्ट स्टेप है हाईलाइटर। मैं ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का लिक्विड हाईलाइटर। इसका जो शेड है वो है कॉपरी, एंड ये बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है स्किन में। आप कोई भी शेड ले लो, इसमें चंकी पार्टिकल्स नहीं है, और ना कभी भी इसको डायरेक्ट अप्लाई मत करना क्योंकि उसका ना पैच बन जाता है। पहले मैंने इसको लिया back of the hand and उसके बाद मैं इसको फेस पे अप्लाई कर रही हूँ, एंड सी कि ये कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। ये बिल्कुल भी ऐसे नहीं लगता है कि आपने बहुत ज़्यादा कुछ लगा लिया है। थोड़ा सा लगा के फिंगर से ब्लेंड कर लोगे ना तो ऐसा लगेगा कि आपकी स्किन अंदर से ग्लो कर रही है। उसके बाद सेम हाईलाइटर मैं अपने आईज पे अप्लाई कर रही हूँ, आईलिड पे, लाइक स्टार्ट से लेके एंड तक उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। इसमें चंकी पार्टिकल्स बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आई शेडो अगर आप अप्लाई करते हो ना कोई भी शिमरी उठा के तो उसमें चंकी पार्टिकल होते हैं। अगर रात के लिए आप कोई makeup Look कर रहे हो तो उसके लिए वो ठीक है, बट दिन के लिए मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा शिमर जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा ऐसे सटल चाहिए होता है ताकि वो बहुत ज़्यादा हैवी ना लगे आईज पे। ये सबसे ज़्यादा ईजी आई शेडो लुक है क्योंकि ना मेरे पास जब भी टाइम नहीं होता है ना कि मैं बैठ के प्रॉपर आधा घंटा लगा के आई मेकअप करूँ, तब मैं ये वाला हैक यूज़ करती हूँ। इसके बाद मैं ले रही हूँ एक पिंक कलर का आई शेडो। आप किसी भी आई शेडो पैलेट का पिंक कलर ले सकते हो, एंड इसको मैं अप्लाई करूंगी अपने आउटर क्रीज पे एंड लगा के ना उसको इनवर्ड ब्लेंड करूंगी ताकि वो जो शिमर और आई शेडो है ना वो दोनों अच्छे से ब्लेंड हो जाए। उसको थोड़ा बाहर के साइड भी खींचेंगे ताकि वो जो ऐसे लिफ्टेड लुक आता है ना वो क्रिएट हो। सेम वे से हम दूसरे आईज पे भी आई शेडो लगा के उसको भी ब्लेंड कर लेंगे। नेक्स्ट मैं लगा रही हूँ आईलाइनर। यहाँ पे मैं यूज कर रही हूँ मामाअर्थ का आईलाइनर।
मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि इसके ना टिप बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा लॉन्ग भी है, तो इससे आईलाइनर ड्रॉ करना या फिर विंग आईलाइनर ड्रॉ करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। सी की जो इसका ब्रश है ना, मैंने उससे ही विंग क्रिएट कर लिया ना। अब उसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लूँगी, उसको मिडल तक लेकर आके फिल कर दूंगी एंड क्रिएट हो गया सिंपल सा विंग आईलाइनर लुक। उसके बाद आप कोई भी ब्लैक काजल ले लीजिए। मैंने यहाँ पे जैकलिन करके एक ब्रांड का लिया है, ये भी मैंने शॉप से परचेस किया था। उसको अप्लाई कर लूँगी मैं अपने आईज पे। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी मस्कारा। ये है MARS का मस्कारा। अफोर्डेबल प्राइस में मेरा ये अब तक का फेवरेट मस्कारा है एंड बहुत अच्छे से ना आपके आईलैशेस को लेंथ भी प्रोवाइड करता है एंड वॉल्यूम भी प्रोवाइड करता है एंड बहुत ज़्यादा ओपन अप लगती है। मैं यहाँ पे आईलैश कलर यूज़ करना भूल गई थी, अगर आपके पास हो तो ज़रूर यूज़ करना, उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है आईलैशेस में। लोअर लैश लाइन पे मस्कारा अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलना, नहीं तो बहुत अजीब लगेगा। थोड़ा सा ट्रिकी लगता है बट प्रैक्टिस करके हो जाएगा। उसके बाद मैं ये डार्क ब्राउन कलर में एक लिप लाइनर ले रही हूँ। लिप लाइनर लगाने के बाद अगर लिपस्टिक अप्लाई करते हो ना तो लिपस्टिक बहुत अच्छे से अप्लाई होगी। उसके बाद मैं यहाँ पे दो लिपस्टिक लगा रही हूँ, एक एल ए एटीन का जिसका शेड है बेरी न्यूड एंड दूसरा ये प्लम का लिपस्टिक है। प्लम का ये जो लिपस्टिक है ना, ये मुझे जो मैंने ऑर्डर प्लेस किया था उसके ऊपर फ्री मिली थी एंड ये बहुत ज़्यादा हॉट पिंक, लाइक बहुत ज़्यादा ब्राइट पिंक कलर है। तो इसको टोन डाउन करने के लिए मैं पहले ब्राउन कलर का लिप लाइनर लगाती हूँ, उसके बाद ये लिपस्टिक अप्लाई करती हूँ। आप इस स्टेप पे भी रुक सकते हो बट ना उसका जो ब्राइट कलर है ना उसको और थोड़ा सा न्यूड करने के लिए मैं जो न्यूड पिंक लिपस्टिक है ना एल ए एटीन की, उसको भी ऊपर से अप्लाई कर देती हूँ। बहुत अच्छा शेड क्रिएट होता है दोनों को मिक्स करने के बाद। मोस्टली मैं ऐसे ही लिप कॉम्बो यूज करती हूँ, पहले लिप लाइनर और उसके बाद दो तीन लिपस्टिक मिक्स कर लेती हूँ। बहुत प्यारा शेड क्रिएट होता है। आप भी अपने लिपस्टिक से ऐसे ही कॉम्बोज ट्राई करो, एक न्यू शेड आपको मिलेगा हर बार।
मेकअप मेरा कंप्लीट हो चुका है। अभी मैंने पहन ली है साड़ी, अभी मैं ज्वेलरी पहन रही हूँ। मेरे पास ये एक नथ है, बहुत ज़्यादा क्यूट है ये महाराष्ट्रियन नथ, मैंने लोकल स्टोर से परचेस की थी। यार बहुत ज़्यादा सुंदर है ये नथ। उसके बाद मैं ये एक चोकर पहन रही हूँ छोटा सा, महाराष्ट्रियन ज्वेलरी है ये, इसको बोलते हैं ठुशी। सबसे पहले ऊपर मैं ये पहन रही हूँ छोटा सा एज अ चोकर, उसके बाद एक लॉन्ग नेकलेस पहनूंगी। उसके बाद मेरे पास ये एक नेकलेस है लॉन्ग में, इसके ऊपर भी बहुत सुंदर डिजाइन बना हुआ है एंड उसके ऊपर ये इयररिंग्स क्यूट से छोटे छोटे से। मेरे पास झुमके भी है, मैं वो भी पहन सकती हूँ। पहले देखते हैं कि इयररिंग्स कैसे दिखते हैं, अगर ये अच्छे नहीं लगे तो फिर मैं झुमके पहनूंगी। सेट के ऊपर के तो जा रहे हैं इसके साथ, यही वाले पहनती हूँ। उसके बाद मैं पहन रही हूँ चंद्रकोर। ये बैंगल्स मैं लेके आई थी जो कि इस बॉर्डर के साथ मैचिंग हो रहे हैं और बाहर से मैं ऐसे कड़े पहन रही हूँ, थोड़े से पहन के हो गए। मुझे ना बैंगल्स पहनने में ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन होता है यहाँ पे, और यहाँ पे जो हड्डी होती है ना वहाँ से जल्दी फिसलती नहीं है। तो मैं क्या करती हूँ, कोई भी ना आप लोशन ले लो, मैंने यहाँ पे सनस्क्रीन लिया है जो बहुत ऐसे क्रीमी फॉर्म में होता है ना, ऐसा कोई भी प्रोडक्ट ले लो, मॉइस्चराइजर भी चलेगा या फिर थोड़ा सा ऑयल भी अप्लाई कर सकते हो। तो इसको यहाँ पे और यहाँ पे अप्लाई करके सीधा आप चूड़ी पहनोगे ना तो ये फिसल जाती है पूरी। अगर मैं बिना इस ट्रिक को यूज़ किए अगर चूड़ी पहनती हूँ ना तो मुझे बहुत ज़्यादा पेन होता है। और मैंने सुना था कि जो प्लास्टिक की थैली होती है ना, कोई भी बहुत पतली वाली जो आती है, तो उसको भी आप ऐसे हाथ में पहन के उसके बाद भी चूड़ियाँ पहन सकते हो, वो भी बहुत अच्छा हैक है। उसके बाद मैं ऊपर से पहन रही हूँ ये कड़ा, ये मेरा कंप्लीट हो गया सेट।
गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी राजा फोटो माझा काढ.